जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Gaotak एग्जाम स्टडी प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, SSC MTS हवलदार का 5 जुलाई का सेकंड शिफ्ट का पेपर हो चुका है। वीडियो काफ़ी देरी से आया है, उसके लिए क्षमा चाहूँगा, क्योंकि फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं हंड्रेड परसेंट रियल क्वेश्चन कलेक्ट करने में काफ़ी देरी लगी है। तो आप सभी देख पा रहे होंगे टिंकू, सौरभ, ज्योति, पिंकी, इन सभी स्टूडेंट्स के द्वारा ये प्रश्न भेजे गए हैं, तो उन सभी का मैं धन्यवाद कहना चाहूँगा। और आप सभी को इस चैनल पर हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक प्रश्न देखने को मिलेंगे जो एग्जामिनर द्वारा पूछे जा रहे हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी देख पा रहे होंगे हॉकी वर्ल्ड कप यहाँ पर 2023 पूछा गया है। तो फ्रेंड्स ये आपका भुवनेश्वर उड़ीसा में होने वाला है और ये कलिंगा स्टेडियम और भारत का जो राउरकेला बीजू पटनायक स्टेडियम है उसमें आयोजित होने वाला है। और ये कब से कब तक चलेगा, तो तेरह से उनतीस जनवरी 2023 तक ये आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है फ्रेंड्स, नारी को नमन योजना जो है किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो नारी को नमन योजना जो है वो हिमाचल प्रदेश की योजना है और योजनाओं को आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए। तो ये हो जाएगी हिमाचल प्रदेश की, जो कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के द्वारा शुरू की गई थी। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया कांडला बंदरगाह। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो कांडला बंदरगाह है ये पूछा गया है प्रश्न। तो कांडला बंदरगाह कहाँ पर है? तो आप सभी जानते हैं गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। ये भारत की सबसे बड़ा बंदरगाह है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इस आने वाली शिफ्ट में आपसे पूछ सकता है कि कांडला बंदरगाह का नया नाम क्या है, तो दीन दयाल बंदरगाह इसका नया नाम है। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे, विषम शब्द चुनिए। देखिए ये प्रश्न भेजा गया है और यहाँ पर जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स को डाउट हुआ है, कुछ ने इसका आंसर पचपन लगाया है, लेकिन सही आंसर उनचास हो जाएगा, क्योंकि ये जो है वर्गमूल है, सात का वर्गमूल है। उनचास क्या है? सात का वर्गमूल है, बाकी अन्य जो है इससे भिन्न है। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है फ्रेंड्स, इन इस प्रश्न को आप देख पा रहे होंगे, कुचिपुड़ी नृत्य जो है वो किस राज्य का है? तो ये आंध्र प्रदेश का है और ये पूरे दक्षिण भारत में प्रसिद्ध है। लेकिन कुछ स्टूडेंट्स ने ये गिद्दा नृत्य भी यहाँ पर भेज दिया है, तो दोनों में से कोई एक पूछा हो या फिर दोनों पूछे गए हैं। तो यहाँ पर जो है गिद्दा जो है पंजाब राज्य का लोक नृत्य है, ये आपको ध्यान रखना है और ये केवल महिलाओं के द्वारा ही किया जाता है खुशी के अवसर पर। नेक्स्ट प्रश्न आपसे यहाँ से पूछा गया है फ्रेंड्स, जो कि रीज क्लॉक से संबंधित है। यहाँ पर देखिए कैलेंडर से संबंधित है, सॉरी यहाँ पर जो कैलेंडर से संबंधित है, छब्बीस जनवरी ये कोई संधि हुई थी वहाँ पर छब्बीस जनवरी करके ही थी, लेकिन उन्नीस सौ नब्बे को कौन सा दिवस मनाया, सॉरी कौन सा दिन होगा? यहाँ पर ये प्रश्न आया था कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को कौन सा दिन होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है शुक्रवार होगा। देखिए आप कैसे निकालेंगे, शुक्रवार हो जाएगा। आप सभी को क्या करना है, छब्बीस जनवरी पूछा है तो छब्बीस जनवरी का कोड आप सभी जीरो जानते हैं। उन्नीस सौ नब्बे से नब्बे को कटाइए तो नब्बे साल ईयर जोड़ दीजिए, प्लस इसमें लीप ईयर कितने हैं नब्बे में, तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है बाईस लीप ईयर हो जाएंगे इसमें, क्योंकि नब्बे को चार से डिवाइड करेंगे चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, तो बाईस हो जाएंगे। इन सभी को जोड़ने के बाद आप सात से डिवाइड कर दीजिए तो आपका राइट आंसर यहाँ पर जो है अतिरिक्त दिन पाँच आ जाएंगे, तो पाँच आपका शुक्र होता है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न पूछा गया है नागार्जुन बांध किस नदी पर है। देखिए ये प्रश्न पूछा गया है, बहुत अच्छा प्रश्न था। तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो ये कहाँ पर है, तो ये तेलंगाना राज्य में है, ये आपको ध्यान रखना है। और फ्रेंड्स ये किस के नाम पर पड़ा, तो ये विद्यमान थे, बौद्ध वैज्ञानिक थे नागार्जुन, उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया। और नागार्जुन सागर बांध जो है वो किस नदी पर है, तो ये कृष्णा नदी पर है। ये तीन प्रश्न यहाँ से आपके बन जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है कि ऑस्ट्रेलियन ओपन से संबंधित प्रश्न था। देखिए 2022 का यहाँ पर यदि वो प्रश्न था तो आप सभी यहाँ पर विजेता उपविजेताओं को ध्यान कर लीजिए। तो यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलियन ओपन पुरुष की बात करें, एकल पुरुष की, तो 2022 में राफेल नडाल जो हैं, जो कि स्पेन के हैं, वो विजेता रहे थे। और डेनियल मेदवेदेव जो है वो आपके रूस के थे, जो कि वो उपविजेता यहाँ पर रहे थे। और यहाँ पर ऑस्ट्रेलियन ओपन महिला की बात करें तो महिलाओं में एशले बार्टी यहाँ पर हो जाएगा, जो कि ऑस्ट्रेलिया देश से थी, और डेनियल कॉलिंस जो है वो अमेरिका से उपविजेता थी। तो ये चारों को आपको ध्यान रखना है, क्योंकि आने वाली शिफ्ट में भी आपका ये प्रश्न पूछा जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स इतना इजी प्रश्न भी यहाँ पर पूछा जा रहा है कि NaCl का केमिकल नेम पूछा गया है, तो सोडियम क्लोराइड हो जाएगा, जो कि अकार्बनिक यौगिक है, और नमक इसका साधारण नाम है, तो ये भी आपको वहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न फ्रेंड्स आपका क्लॉक से संबंधित, एक रीजनिंग से संबंधित हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। देखिए क्लॉक से संबंधित, तो देखिए यहाँ पर जो है तीन और चार बजे के बीच घंटे और सुई की मिनट के बीच परस्पर कब मिलेंगी, तो ये पूछा गया है। तो फ्रेंड्स तीन बजकर और चार बजे के बीच कब मिलेंगे, तो तीन बजकर सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर ये मिलेंगी। तो आप सभी जानते होंगे कि वो फॉर्मूला क्या होगा आपका, ग्यारह बटे मिनट करके आपका जो होता है अपॉन दो बराबर यहाँ पर जो है तीस गुणा घंटे, और आपका जो है प्लस माइनस जो है थीटा। तो थीटा यहाँ पर जो है जब परस्पर मिल जाएंगे तो जीरो हो जाएगा। आप सभी को घंटे का मान रख देना है यहाँ पर और इसको नीचे ले जाना है। तो आप यहाँ पर मिनट निकाल देंगे, तो यहाँ पर जैसे ही आप मिनट निकालेंगे तो तीन तीस गुणा तीन करेंगे यहाँ पर, और यहाँ पर जो आप क्या हो जाएगा तीस तीन नब्बे हो जाएगा। तो इस फिर इसी प्रकार यहाँ पर जो है देखिए मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, मिनट जो है जितने निकल के आ जाएंगे नब्बे, यहाँ पर जो है दो ऊपर पहुँच जाएगा और ग्यारह जो है वो आपका इधर आ जाएगा। तो इस प्रकार से जब भाग देंगे आप तो यहाँ पर जो है आपका आ जाएगा सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट, तीन बजकर सोलह सही चार बटे सोलह सही चार बटे ग्यारह मिनट पर जो है वो दोनों परस्पर सुइयाँ मिल जाएंगी। देखिए फ्रेंड्स एक और प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है कि सिखों के नौवें गुरु की हत्या किसने की। देखिए यही प्रश्न था या फिर कोई अन्य प्रश्न था, लेकिन स्टूडेंट्स ने पूछा है। तो फ्रेंड्स वो तेग बहादुर थे, ये आपको ध्यान रखना है, तेग बहादुर थे जिसकी हत्या औरंगजेब ने सिर काट कर कर दी थी। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, क्योंकि इस इन्होंने उसकी मदद की थी इनके पुत्र की, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये इनका बलिदान जो है आप सभी जानते हैं, इन्हें के बलिदान को इन्हें हिंद दी चादर भी कहा जाता है। देखिए बलिदान को क्या कहा जाता है, इनके बलिदान को हिंद दी चादर भी कहा जाता है। तो ये सिखों के नौवें गुरु थे, ये आपको ध्यान रखना है, जिनकी हत्या सोलह सौ पैंसठ में हुई थी। नेक्स्ट आपका फ्रेंड्स यहाँ पर जो है आर्टिकल 44 पूछा गया है यहाँ पर जो है। तो फ्रेंड्स ये आर्टिकल 44 आपका नीति निर्देशक तत्वों का एक हिस्सा है, ये आपको ध्यान रखना है, जो कि नागरिकों के एक समान सिविल संहिता को निर्देशित करता है। तो ये आपका नागरिकता से संबंधित है आपका। नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर पूछा गया फ्रेंड्स, बहुत अच्छा प्रश्न है। इकतीस छात्रों में से अनुज का सत्रहवां स्थान है। देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन जो है कुछ गड़बड़ लग रहा है, सत्रहवां स्थान है तो अंत से, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्या करना है, जो स्थान दिया हुआ है उसे शुरू से मान लेंगे, जो पूछा है उसे अंत से मान लेंगे। तो आप जानते हैं टोटल बराबर left plus right minus one, तो ये फॉर्मूला आप सभी जानते हैं। टोटल इकतीस हो जाएंगे, लेफ्ट से आपका दिया है कितना, आप सत्रह दिया है और राइट से आपका पूछा है और माइनस वन करेंगे, इधर जाएंगे तो इधर बत्तीस माइनस सत्रह कर देंगे, बत्तीस माइनस सत्रह करेंगे तो आपका राइट से स्थान अंत से स्थान कौन सा आ जाएगा, पंद्रहवां स्थान। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपका बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये है आपका किससे संबंधित है, तो आपसे भी यहाँ कोडिंग से शायद संबंधित ये प्रश्न है। तो देखिए यहाँ पर कोडिंग से संबंधित प्रश्न है और यहाँ पर देखिए इसका आंसर नीचे टाइप हो गया है कैसे ही करके, यहाँ पर आप सभी को एक बार क्लियर कर दूं। तो देखिए बी बराबर दो है और बी ए जी बराबर दस है, तो बॉक्स का यहाँ पर जो है ये आपसे आंसर पूछा है। तो देखिए फ्रेंड्स आप सब यहाँ पर देखो बी बराबर दो रखा गया है, तो बी का कोड कितना होता है, दो होता है, ओ का कितना होता है, पंद्रह होता है और एक्स का कितना होता है, चौबीस होता है। इन सभी को जोड़ेंगे तो आपका कितना बैठ जाएगा, इकतालीस हो जाएगा। तो यही प्रश्न आपका यहाँ पर पूछा गया है, इतना आसान प्रश्न है, आप अच्छे से कर पाएंगे। नेक्स्ट आपसे पूछा है विषम शब्द यहाँ पर चुनने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर विषम शब्द जो है बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करेंगे, वृत्त लगा देंगे या त्रिभुज लगा देंगे, लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर गोला है क्योंकि थ्री डी आकृति है। गोला क्या है, एक थ्री डी आकृति है, बाकी तीनों ऑप्शन में टू डी आकृति वाले हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका यहाँ पर जो है फ्रेंड्स बहुत अच्छा प्रश्न है, आप सभी यहाँ पर देख पा रहे होंगे यहाँ पर पिचासी सौ पर दस परसेंट की ब्याज की दर से दो वर्षों के एस आई और यानी साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पूछा गया है। यहाँ पर देखिए ये प्रश्न हर शिफ्ट में आपका पूछा जा रहा है, दोनों दिए हुए हैं आपको, साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर यहाँ पर पूछा जाता है या फिर अंतर दे दिया जाता है तो आपसे मूलधन पूछ लिया जाता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस प्रकार का प्रश्न आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं, देखिए आप सभी या तो इस वाले ट्रिक से कर लीजिए दो एक, तो ये वाली ट्रिक बहुत आसान से आप यहाँ पर समझ पाएंगे। तो दो एक, तो आपको क्या करना है, पिचासी सौ का एक बटा दस परसेंट कितना होता है, एक बटा दस, तो ये काटेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, गुना आठ सौ पचास, अब फिर 850 को फिर से आपको क्या करना है, एक बटा दस से फिर से डिवाइड करना है, तो यहाँ पर पिचासी आ जाएगा। तो ये फ्रेंड्स जो निकल के आता है आपका ये वाला, जब फाइनली आपका हो गया, दो बार पूछा है दो वर्षों में, तो फाइनली ये जो निकल के आता है वही आपका जो है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर होता है। तो पिचासी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। यदि आप ऐसे ही नहीं करना चाहते हैं तो आप सभी जानते होंगे डी बराबर जो होता है वो आपका क्या होता है, मूलधन गुणा आर स्क्वायर अपॉन हंड्रेड, ये आपका होता है कोष्टक में। तो इस प्रकार आप यहाँ पर आर का मान रख दीजिए, तब भी आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो पिचासी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन स्टूडेंट्स के द्वारा भेजे गए, इसका पीडीएफ वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।